बिस्मिल्ला रुहमान रुहमान रुहम अस्सलाम अलेकुम वेलकम तो आर चैनल आइसी प्याचे साहरवाय के इस में डॉक्टर मदीहा तोड़े और वीडियो लेक्चर इस अबाउट हामून तो हामून पे इससे पहले हम फाइव लेक्चर डिसकस कर चुके हैं आज हमारा सिक्स लेक्चर है और इस सिक्स लेक्चर के हमारे जो कॉंटेंट होंगे तो हम प्रिवियस जो हमने फाइव लेक्चर डिसकस किये थे जो कि आपकी टेक्स्पुक के पेश नमबर 36 से 39 तक थे जिसमें हमने हामून की डेफिनिशन, एंडोक्राइनलोजी, ग्लैंड और हार्मून्ज्क की क्लास्सिटिफिकेशन और हार्मूनकी क्लासिफिकेशन और छार्मून की डेफिकेशन ऑन इबीसिज ओफ दियर जैमिकल निच्र यह सारे डिसकस कें थी तो आज उन ही सब को हम summarize जो एक उसका view करेंगे तो आज का हमारा six lecture first slide है हमने discuss किया जब हमारा chapter start हुआ था तो हमने उसमें कहा कि endocrine logic क्या होती है तो study of endocrine glands इसमें हमने ये कहा कि endocrine gland की normal physiology उसके normal function plus उसके normal function जिसमें हमने कहा कि उसके disorders उसके और उसको treat करने के लिए फिर treatment यह सब जब हम पढ़ेंगे तो जिस study में हम पढ़ेंगे हमने उसको नाम दिया endocrine logic तो अब यह सारा हम जिसके बारे में पढ़े रहे हैं तो वो सब हैं endocrine glands तो हम discuss कर रहे हैं study of endocrine gland को तो endocrine logic is the study of endocrine gland जिसमें we will discuss about its normal function, normal physiology और इसकी disorder और प्लस इसके treatment फिर उसके बाद हम ने कहा कि endocrine gland क्या होते हैं endocrine gland हमारी body के duct less glands होते हैं यह वो glands होते हैं, जिनकी tubes नहीं होती है या आप कह सकते हो कि यह वो gland है जिनकी नालिया नहीं है तो फिर यह जब ductless है तो यह अपनी secretion कैसे body में भेचते हैं तो यह अपनी secretion हमारे body के fluid के तुरू हमारी body की circulation में यह circulate करवाते हैं फिर third हमारा term था यह glands होते क्या हैं तो glands कोई भी ऐसा cell, कोई भी ऐसा tissue या organ जो किसी खास किसम के chemical substances release करे उन chemical substances का body की physiology पे effect हो तो हम उन chemical substances को कहेंगे hormones इस वक्त जो slide आपके सामने हैं इसमें आपको यह कुछ जो यह label diagram है इसमें आपको कुछ label show हो रहे होंगे red color से और कुछ यहाँ पे उसी के नीचे, हर red color के नीचे आपको कुछ terms जो हैं वो show हो रही हैं black color है तो यह जो red color से labeled point out किये हुए हैं यह वो सारे organs हैं या आप क्या सकते हो कि वो cells हैं या वो tissue हैं जिसको हम थोड़े पहले gland का नाम दिया हमने तो यह वो सारे glands हैं यह जो red color से labeled जो pointed जो organs आपको नज़र आ रहे हैं यह सारे वो glands हैं जो के hormone की release करवाएंगे तो यह सारे वो glands हैं जो के hormone की release करवाएंगे फिर उसके बाद इन ही हर gland के नीचे कुछ terms लिखे हुए हैं black color से यह सारे उन hormones के नाम हैं जो के इन glands की secretion हैं जैसे कि यह आपके पास थारवाड और पैरा थारवाड gland आपको पता है कि यह neck की base में होता है butterfly shape है अगर आप इसको front view से देखो तो आपको यह थारवाड gland नज़र आएगा जो है वो glands नज़र आएंगे यह चार जो है चारो corner में glands होंगे यह पैरा थारवाड gland है इसी तरह से इसके नीचे आपको जो नज़र आ रहा है T3, T4, Calcitonin और पैरा थारवाड हार्मून तो यह थारवाड gland और पैरा थारवाड gland की secretion है यह सारी जो detail है हम वो previous lecture में discuss कर चुके है हमने सारी abbreviations, सारे glands, उनके हार्मून यह सब हम previous lecture में discuss कर चुके है लेकिन आज हम उन ही सब को का revision करेंगे तो इससे अब यह slide आपको show कराने का मकसद यह है कि आपको idea हो जाए कि कैसे glands होते है हर gland की secretions होती है, हर gland की कुछ खास hormones होते हैं जो के वो secret करते हैं फिर उसके बाद कुछ और भी points हैं जैसे कि आपको यह भी explain करवाना है कि हर gland के सारे hormones जरूरी नहीं उन सब का same body के physiology पे action हो तो हर gland के हार्मों जो है वो body के physiology पे अलग-अलग part पे अलग-अलग organ पे उनके कोई ना कोई effect हो सकता है और अलग-अलग तरह से effect हो सकता है यह भी हो सकता है कि उसके जो दोनो किसी एक जो gland है उसके जो दो hormone release हो रहे हैं तो यह सारे यहां पे आपके mind में clear होना चाहिए कि हर gland के hormone जरूरी नहीं कि उनका same action हो जरूरी नहीं उनका action जो है वो एक यह organ के उपर हो और प्लस एक और point जरूरी नहीं कि वो सारे के सारे hormone जो कि किसी भी gland के release हो रहे हैं तो वो सारे hormone उनकी जो chemical nature है वो same हो hypothalamus जैसे के नाम इंडिकेट कर रहा है कि यह below hypo कहते हम below को तो यह हमारे brain का वो यह वो gland है जो कि हमारे brain में thalamus से below होगा फिर उसके बाद हमने discuss किया था pituitary gland को pituitary gland जो है यह होता है in between hypothalamus and pineal gland के between में होता है तो hypothalamus कुछ ऐसे hormone release करवाता है जो के दूसरे hormone के release पर उनका effect होता है तो यहां से हमें यह का 하니까 क norms का इंडिपेंडेनन कोई न कोई action हो और फिर फ़र्धर जो में नैक्शन हो गए प्राइमरी आक्शन आप कहलो तो वह दूसरी किसी और हार्मोन का हो सकता है लेकिन kijारी का फंक्शन इतना हो क्या उसकर्वानी हो या सट्युमीलेट कर Cum backside यकिन यहां धारवड ग्लैने उर्मून Khalस video स्मीर हमोन के हमें हमारे हमारी बॉर्डी में ग्लैन कैसे कैसे हैं पिर हघ्लन के स्पैसिफिक हाम soybean थे हमें यह पता चला हर्मोन कने हरMoreन के जाहर का जरूरी नहीं कि same action हो body पे तो एक ही gland के different hormone का हमारी body की different physiology पे action हो सकता है फिर हमें यह पता चला कि हर gland की सारे hormone जरूरी नहीं है कि वो same ही chemical nature के हो फिर last point जो हमें slide से पता चली वो यह है कि एक gland से release होने वाले hormone का दूसरे gland से release होने वाले hormone की release पे या उसकी release की stimulation पे या inhibition पे या उसके function पे effect हो सकता है तो जरूरी नहीं कि हर hormone जो है वो independently अपना action शोग करे तो कुछ hormone की से दूसरे hormone की release पे भी depend करते हैं कि वो release होंगे तो इस gland को stimulate करवाएंगे ताकि वो gland further hormone को release करवा सके यह हमारी next slide है hypothalamus के बारे में हमने यह पढ़ा है कि वो release stimulating या फिर जो है वो inhibiting hormone है तो अब यह आपके समने एक slide है यह सिफ़ समझने के लिए आपने सिफ़ समझने के लिए कि कैसे देखें hypothalamus releasing hormone से create करवा रहा है hypothalamus से जो hormone release हो रहा है वो releasing hormone है hormone 1 फिर उसका action होगा anterior pituitary gland पे फिर वो हाद दूसरा hormone release करवाएगा जो के होगा stimulating hormone यह release करवाएगा यह stimulate करवाएगा अब इसने किसको stimulate करवाने है जो भी target gland होगा यह उस gland को stimulate करवाएगा फिर हर gland का जिससे हमने थोड़े पहले thyroid gland को discuss किये तो हर gland के अपने अपने hormones होगे तो यहाँ पे thyroid gland होगा या जो कोई भी target gland होगा फिर वो अपने hormone release करेगा तो यह third hormone होगा फिर function जो होगा वो इस third hormone का जो action होगा वो इस third hormone का show होगा body की physiology पे तो इस तरह से यह पूरी chain की तरह बनके एक दूसरे के ओपर जो है यह hormones dependent है जिसके वज़े से finally जो hormone release होगा वो अपना जो action है body पे show करेगा तो यह है आज के हमारी third slide इस slide में हमने अब तक जितने hormones पड़े हैं उन सब का एक flow chart बना के उनका concept सिर्फ समझने के लिए आपको समझाने के लिए explain करने के लिए ताकि आपको idea हो जाए के कहा कहां से कौन से hormone कैसे release हो रहे है तो सबसे पहले तो यह hypothalamus hypothalamus से हम start करते हैं यह है below thalamus यह हमारी body का वो ग्लाइंड है जो के thalamus से below होगा अब hypothalamus से हमने थोड़े पहले भी discuss किया हम अभी दुबारा discuss करेंगे कुछ ऐसे hormone release होते हैं जो दुसरे hormone की release को या तो stimulate करवाते हैं या फिर inhibit करवाएंगे जैसे हम अभी first पढ़ने लगे है hypothalamus से release होगा corticotropin releasing hormone CTRG अच्छा इससे पहले हम हमारे जो previous lecture थे 5 lecture उसमें हमने बहुत सारी abbreviations hormone की abbreviation हम discuss कर चुके हैं तो जो hormones की abbreviation हम discuss कर चुके होंगे या हमें याद होंगी वो यहां पर मैंने इस flow chart में उन hormones को सिर्फ और सिफ abbreviation से mention किया है हाँ अगर हमने कोई abbreviation की expanded form नहीं पड़ी है तो हम यहां पर उसको इसी flow chart में उनकी expanded form भी mention है तो first hormone है जैसे यह hypothalamus से release हो रहा है corticotropin releasing hormone CTRH तो अब यह क्या करेगा corticotropin releasing hormone इसका function है हम आगे पढ़ेंगे लेकिन आपको नाम से पता चल जाएगा कि corticotropin releasing hormone अब adrenal cortex को पर action करेगा यह और उसके hormones को release करवाएगा second है हमारे पास thyrotropin releasing hormone thyrotropin releasing hormone यह क्या release करवाएगा यह thyroid gland के उपर act करेगा अब उस thyroid gland के hormone को release करवाएगा लेकिन कैसे अब इसका direct action नहीं होगा indirect action होगा लेकिन कैसे release करवाएगा तो अब हमने पढ़े corticotropin releasing hormone CTRH growth hormone releasing hormone हमारी बॉड़ी में जो growth hormone release होता है उसको भी एक पहले hypothalama से एक और hormone release होता है जो के growth hormone releasing hormone होगा तो वो further इस hormone की release करवाएगा फिर है growth hormone inhibiting hormone जैसे यह नाम indicate कर रहा है growth hormone को ही यह ऐसा hormone है यह growth hormone नहीं है यह ऐसा hormone है जो के growth hormone की release को inhibit करवा रहे फिर है prolactin releasing factor, prolactin हमने इसे पहले पढ़ा, यह वो hormone है जो के lactation को increase करवाता है, या milk की production को increase करवाता है, तो prolactin releasing factor, यह वो hormone होगा जो के prolactin की release करवाएगा फिर है prolactin inhibiting hormone, यह वो hormone है जो prolactin hormone की release को inhibit करवाएगा, finally gonadotroping, releasing hormone हम्मोन होते हैं कर नों फिर ह हम कह सकते हैं जो हमारे जो हमारे जो में या सब्सक्राब मोंट होते हैं उनकी टो स्ट्रिमिलेट करवांगे है यह आपका लांपनाफ में लोनापनाफ नविर नंब कर न पर और आपा ल कि में लिए ध Tikति को यह भी यह neurotransmitter हैं और यह release होंगे adrenal medulla से लेकिन direct action होगा क्यूंकि आपको पता है कि neurotransmitter हैं तो यह direct action direct show release होंगे hypothalamus के response पे तो बाखी जितने यहां पे आपको नजर आ रहे हैं यह indirect दुस्त्रे hormones के release को stimulate करवाएंगे तो फिर उसके बाद हम discuss करते हैं pituitary gland हमारी body का वो gland है जो कि इससे पहले हमने discuss किया कि यह pineal gland और hypothalamus यह कहां पे होता है यह pineal gland और hypothalamus के बीच में होगा यह है pituitary gland इस pituitary gland के further तीन parts हैं कौन-कौन से anterior pituitary gland intermediate pituitary gland and posterior pituitary gland फिर third हमारे पास main gland है pineal gland यह gland release करवाता है melatonin hormone को melatonin hormone वो hormone है जो कि sleep and wake cycle को control करेगा तो अब आते हैं अब हम जितने hormone discuss करेंगे वो सारे hormones होंगे आपके anterior pituitary gland से release होने वाले hormone पहले हम इन सब को discuss करेंगे इन सब का pathway क्या होगा फिर उसके बाद हम intermediate pituitary gland को पर discuss करते हैं फिर ऐसे ही so on तो anterior pituitary gland से release होने वाले जो हार्मून हैं उसमें अगर हम देखें तो हमारे पास आते हैं कि ACTH अड्रीनो कॉर्टिको ट्रॉपिक हार्मून थोड़े पहले हमने क्या कहा था कि हाइपो थरमस release करेंगा कॉर्टिको ट्रॉपन रिलीजिंग हार्मून यह एक्ट करेंगा पिचुट्री पिचुट्री ग्लैंड पिचुट्री ग्लैंड पिचुट्री ग्लैंड पिचुट्री ग्लैंड पिचुट्री ग्लैंड पिचुट्री ग्लैंड रिलीजिंग हार्मून तो यह कॉर्टिको ट्रॉपिक रिलीजिंग हार्मून अड्रीनो कॉर्टिको ट्रॉपिक हार्मून के उपर एक करेगा और फिर यह फॉर्दर एड्रेनल ग्लैंट पर इसको भी हम फॉर्दर डिसकस करते हैं तो यह एंटीरे पिचुटरी ग्लैंट से फिर्स्ट हमारा हार्मून जो है वो एसी टीएच है सेकंड है टीएच मैंने आपको पहले का था कुछ अब्रिवेशन मैंने यूज की है इस फ्लो चार्ड में लेकिन आप बिल्कुल परेशान मत हूँ यह जो है इसके सासर वैसे तो मैं आपको प्ता दी जाओंगी लेकिन यह एप्रिवेशन हम इससे पहले कर चुके हैं फिर है टीएच थायरवाइड स्टुमिलेटिंग यह था थायरोट्रॉपिन रिलीजिंग हार्मून इसने रिलीज करवाना था स्टुमिलेटिंग हार्मून को स्टुमिलेटिंग हार्मून फर्दर जो टार्गेट हमारा जिस हमने प्रिवेश स्लाइड में डिसकस किया था तो यह हमारे टार्गेट ग्लाइड करके हमारा ट पॉलिकल स्ट्यूमिलेटिंग हार्मून फिर है एलेज लुटिनाइजिंग हार्मून फिर इंटरमेडियर पिचुटरी ग्लैंड के हार्मून से हैं मैलानोसाइट स्ट्यूमिलेटिंग हार्मून यह मैलानोसाइट से हैं यह मैला टॉनिन है यह melanin को stimulate करेंगे melanocyte stimulating hormone melanin जो होता है pigmentation हमारी body का जो color होता है उसके लिए उसमें इसका role है फिर है posterior pituitary gland में oxyrosin, अच्छा oxyrosin की भी abbreviation हमने नहीं की, OT दोनों capital में लिखो गया आप फिर posterior pituitary gland का है ADH anti-diuretic hormone जिसको हमने दुसरा नाम दिया था vasopressing फिर अब pathway की तरफ आते हैं ACTH release हुआ ACTH क्या करेगा, अच्छा यह anti-diuretic gland से release फिर इसने क्या किया, adrenal cortex के उपर adrenal gland के दो पार्ट है एक है adrenal cortex, दुसरा है adrenal medulla यह है adrenal medulla जिसको हम पहले डिसको कर चुके हैं, अब ACTH क्या करेगा सिर्फ यह cortex पैक्ट करेगा यहां पर अगर हम adrenal gland लिख देते तो भी सही था लेकिन उसमें यह थोड़ी सी confusion आपको रह जाती कि उसमें cortex औ medulla दोनों आ जाता तो क्यूंकि यह adrenal corticotropic releasing hormone है या फिर adrenal corticotropic hormone है तो यह एक करेगा adrenal cortex पे तो adrenal cortex से release होगा आपके होंगे आपके steroid hormones फिर है thyroid stimulating hormone यह act करेगा यह stimulate करेगा thyroid gland को जहां से release होगे thyroid hormones जो हमने पढ़ी है T3 & T4 फिर है आपका growth hormone growth hormone एक करेगा liver पे अच्छा growth hormone के हमारा full एक topic है इसे बिल्कुल confuse मत होना आप कैसे liver पैट कर रहा है या वहां पे क्या हो रहा है तो यह हमारे पास next chapter होगा next topic है sorry इसी chapter में जो हमारा next topic है वह हमारा growth hormone पे होगा तो इंशाल्लाब हम डिसकस करेंगे growth hormone add करेगा liver के उपर liver में है somato medding यह वह cell है जो के secrete करवाएंगे somato यह हमारा जो hormone है growth hormone इसको फिर उसका action होता है body के bone और tissue की growth के उपर फिर है prolactin prolactin हम पहले इसके function को discuss कर चुके हैं lactating gland है जो के lactation को enhance करवाता है या आप कह सकते हो कि यह milky production को enhance करवाता है तो obviously इसका action होगा memory gland पे follicle stimulating hormone follicle stimulating hormone आपको 2 arrow नजर आ रहे है तो मतलब यह luteinizing hormone है second इससे भी 2 arrow है तो अब इसका मतलब यह हुआ कि इंस में follicle stimulating hormone का ovaries पे भी action होता है follicle stimulating hormone का testis पे भी action होता है follicle stimulating hormone female और male दोनों में उनका role होगा लेकिन जो main role है follicle or luteinizing female sex hormone कहते है हम इसको तो यह female reproductive system पे इनका main function कह सकते है अप लेकिन होगे दोनों में तो follicle stimulating hormone ovaries पे भी आइड करेंगे testis पे भी आइड करेंगे आइड करेंगे सब्सक्राइब सब्सक्राइब मेल पे भी एक्ट होता है female पे भी होता है अब oxyrosin भी हमारा एक further sub topic है जिसकों मोर जादा detail में डिसकस करेंगे इंशाल्ला तो male और female में दोनों में कहां पे होगा reproduction में female में होगा reproduction में reproduction में fertilization से लेकर newborn के delivery है तब तक के लिए oxyrosin का role play होता है female में फिर male में है यह testosterone पे act करेगा ADH है anti diuretic hormone anti diuretic hormone is from को हमने previous lecture में discuss किया था जादा और detail में के anti है against diuretic है तो process of diuresis यानि के urine output के खिलाफ काम करेगा यह ऐसा hormone है जो के urine output के खिलाफ काम करेगा तो यह act कहां करेगा kidney तो यह आपका complete flow chart था I hope आपको थोड़ा सा idea हो गया होगा के इसमें हमारी body में कैसे hypothalamus से कौन से hormone release हो रहे हैं further वो कौन से gland पे add कर रहे हैं फिर उन से कौन से hormone release हो रहे हैं फिर वो hormone को उन से gland के उपर add करके further hormone release करते हैं और हार्मन का target हमारे body पे जो भी action होता है तो वह action अपना show करते हैं फिर यह हर hormone को मैंने थोड़ा सा आपको explain करने के लिए वैसे ही जब हमारा topic आएगे सारे हम जब topic separate करेंगे जैसे के growth hormone हम discuss करेंगे तो फिर हम उसके बाद यह जो pathway है हम इसको सब discuss कर सकते हैं लेकिन यहां पे थोड़ा सा आपको idea होते जैसे हमने previous slide में discuss किया hypothalamus है यह release कर रहा है corticotropic releasing hormone CTRH यह एक करेगा pituitary gland पे वह release करेगा adrenocorticotropic hormone को फिर वह एक करेगा adrenal gland पे adrenal gland पे भी फिर वह यहां पे adrenal cortex पे अच्छा यहां पे adrenal gland के दो part आपको show हो रहे है adrenal medulla और adrenal cortex medulla में यह वही adrenalin और noradrenalin है जो कि हमने previous slide में जिसको में नाम दिया था apinephrine और norapinephrine वह medulla से release हो रहे है adrenal cortex से जो है वह further steroid hormone जो भी है हमारे body के वह release होंगे यह next slide है hypothalamus release कर रहा है thyrotropin releasing hormone वह एक करता है anterior pituitary gland पे anterior pituitary gland release करवाता है thyroid stimulating hormone जो एक करता है thyroid gland पे ताके thyroid gland अपने hormone release करें फिर thyroid gland thyroxine release करता है और thyroxine जो हमारी body में अपना जो functional वह show करेगा जिसमें के metabolism को regulate करवाता है यह सारे chart आपने याद नहीं करने यह सारे chart आपके समझने के लिए है हाँ अगर आपको याद हो जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है जैसे के वह flow chart था वह भी आपको समझाने के लिए था लेकिन obviously examination point of use है वैसे आपसे कुछ भी नहीं पूछा जाएगा के flow chart पूरा बनाएं लेकिन अगर आप समझ लेते हो तो इसे यह होगा कि आपने अब तक जो भी पड़ा है उसके बारे में आपकी जो grip है हार्मून पर वह उर्जादा strong हो जाएगी फिर यह एक next slide है जिसमें hypothalamus दो तरह से हार्मून रिलीस कर रहा है growth hormone releasing hormone growth hormone inhibiting hormone जिसको हम somatostatin भी कहेंगे यह फ़र्दर हम और जाद इसको detail में डिसकस करेंगे growth hormone के topic में फिर यह करेगा pituitary gland पर pituitary gland release करवाएगा growth hormone या फिर inhibit करवाएगा growth hormone अगर यहीं से नहीं release होना तो यहां से ही यही inhibit करवादेगा और pituitary gland growth hormone की release को रूख देगा फिर वह action करेंगे लीवर के ओपर फिर लीवर के further action होते हैं फिर muscles पे bone pain की जो दूसरे cells होते हैं इनकी growth होती है अच्छा इस slide में आपके सामने है hypothalamus, hypothalamus release करवा रहा है, gonadotropin releasing hormone वह act करता है anterior pituitary gland पर anterior pituitary gland release करवाता है luteinizing hormone, follicle stimulating hormone फिर inka luteinizing hormone follicle stimulating hormone यह हम वैसे से पहले कर चुके हैं थर्ड स्लाइड में तो यह act करते हैं male पे male में कहा, testis पे female में कहा, ovaries पे, testis में क्या करते हैं, यह male में testis teton के release करवाते हैं और female में भी यह further sex hormones को release करवाते हैं अच्छा, यहाँ जो यह istradiole लिखा हुए तो इसमें confuse मत होईएगा यह estrogen के बारे में हैं अब istradiole की क्या story है यह हम estrogen के topic में discuss कर लेंगे लेकिन यहाँ फिलहाँ confused मत हूँ यह estrogen और progesterone ही हैं जो हमने flow chart में discuss किये थे फिर है isolate of lagarins हमारी body में pancreas में cells होते हैं इस cell के further हमने discuss किये कि इसके और 3 cells हैं alpha cell, beta cell and delta cell alpha cell secrete करते हैं glucagon, beta cell secrete करते हैं insulin, delta cell secrete करते हैं somatostratin फिर अच्छे यहाँ तक आपको थोड़ा idea हो गया होगा previous यहाँ तक इस slide तक जो हमने पढ़ा है उसकी summary में आपके सामने एक दफ़ा रख देती हूँ यहाँ तक हमने यह पढ़ा है कि हमारी body में कहां-कहां gland कैसे-कैसे मोजूद हैं फिर हर gland के कैसे-कैसे हार्मून हैं हर हार्मून का जरूरी नहीं body की physiology पे same action हो या अच्छा एक और पॉइंट हर हार्मून का जरूरी नहीं कि सिर्फ एक ही action हो या एक ही function हो तो हम जो यहाँ पर discuss करते हैं हम वो कोई भी उसका एक या major function को हम discuss कर लेतेwi फिर उसके बाद हमने यह पढ़ा कि कीसे किसी हार्मून की release है किसी gland की release है इसी gland की हार्मून है और फरदर हामोन की रिलीज़ को лом play प्रूंकी रिलीज़ को इन्हेविट करवाते हैं तो यह सारा यहां तक आपको समझ कर लाइब होगी, अब फर्दर हम ने जो हमारी फर्दर स्लाइड्स हैं उसमें हम वो डिस्कस करेंगे किस तरहां से हमने हामोन को उसकी chemical nature की base पे classify किया है तो start करते हैं यहां से endocrinology endocrinology again वो ही study of endocrine glands तो उसके बाद हमने hormones बढ़े के वो chemical nature होते हैं, वो सारी वो chemical substances होती हैं जो के हमारी body की physiology को change करती है अच्छा ये सारा हम पढ़ चुके हैं, क्या हमने बढ़ा था कि इसके पांच classes होती हैं लेकिन मैंने इस slide में थोड़ी sequence change की है, ये सिर्फ और सिर्फ आपके याद करने के लिए कैसे start के जो तीन हार्मोने गोर कीज़ागर आप note करें तो ये तीनों दूसरे से related है, peptide small protein, glycoprotein फिर ये compound protein amino acid, फिर ये number of protein, तो ये तीनों इस दूसरे से related हुए, peptide glycoprotein amino acid तो फिर उसके बाद है कुछा कुछ references में आपको इसकी तीन classes में मिलेंगी, इसकी इस तरह सा classification करने का एक मक्सद आपको ये भी बताना था, कि peptide glycoprotein और amino acid हम इन तीनों को एक ही class में, कुछ references में ऐसा भी है कि इन तीनों को एक ही class में जिसमें हम उनको कहते हैं कि वो protein है obviously ये protein है, ये simple protein है ये भी protein है, लेकिन ये compound protein है, ये monomer of protein है, तो इन तीनों को एक ही class में mention किया, लेकिन आपने वो वाली classification याद नहीं करनी यहाँ पर बताने का मकसद ये है कि अगर वो कहीं classification ऐसा कोई reference मिलता है तो confused मत होईएगा क्यूंकि वो generalized classification ये और जादा जो आपकी book में है ये और जादा detailed और specified classification है तो आपने इसी को consider करने है fourth है stearoid, fifth है amines ये हम बहुत दफापह पहले भी previous topic में भी कर चुके है stearoid कैसे होते है amines कैसे होते है अच्छा peptide से start करते है आज यहाँ पर जो मैं आपको बताने लगी हूँ तो ये मैंने इसलिए start किया है ताके आपको याद करना असान हो जाए peptide से release होने peptide जो हाम होने वह कौन-कौन से gland से release होते है anterior pituitary gland posterior pituitary gland isolate of lagarhins thyroid gland parathyroid gland GIT hormones releasing inhibitory hormone यह किसके है hypothylemus के यह hormone है hypothylemus के फिर है ovaries ठीक है यह हो गया अब आपने याद कैसे करना है वो बच्चे जिनको याद हो जाए नाम बहुत अच्छी बात है अब इसको पहले count कर लो कितने है यह आपको उस तरीके से याद करवारी है जिससे मैंने आपको amino acid की classification याद करवाई थी तो जिन बच्चों ने मेरा amino acid का lecture लिया था तो उनको idea हो गया होगा कि अभी मैं क्या कहने लगी हूँ लेकिन यहाँ पर बहुत ज़रूरी है आपको इस समझना कि आपने कैसे याद करना है अब इसको count कर लो जल्दी से कितने होए 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ठीक है जिन बच्चों को ऐसे भी याद है लिकिन फिर भी अगर आप यह तरीके से करोगे तो फिर आपको यह ऐसा नहीं होगा कि आप exam में कोई सी भी एक class जो इसकी subclass है वो miss करोगे तो कितने होगे यह 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 हो गई इसकी peptide की जो further हम subclasses की बात करें वो कितनी subclasses हो गई 8 अब इन सब का जो first first letter है उसको उसकी यहाँ पर की बनाओ anterior यह आग है A anterior pituitary है न A posterior pituitary gland P isolate of lagarhins I thyroid gland T फिर पहरा thyroid gland P GIT hormone G T फिर यह जो releasing and inhibiting hormone है यह मैंने आपको पहले बताई कहां से है hypothalamus hypothalamus का H ovaries का 4 ठीक है अब यह हमारे पास कितने letters हो गई 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 again 8 तो यह हमारे पास 8 इसकी classification हो गई अब इसको थोड़ा सा आपने रियर्रेंज करना है एक term बना है इसको अब आप सबके सामने शो हो रहा है अब इसको प्रोनाउंस करो O A P I A P G T P है O A P G T P है अब यह 8 letters हैं वही वाले आपके peptide के जो further हमने glands को discuss किया है उसके तो इसके according आपको यह अगर यह वाला याद कर लो फिर उसके बाद जब आप लिखने लगोंगे exam में तो यह 8 की यह जो आपके पास सब classes है peptide की वो आपको नहीं भूलेंगी ठीक है फिर उसके बाद anterior pituitary gland है इसके further अच्छा आप इन में हर gland में हमने कुछ कुछ हार्मोन पढ़े थे हैं anterior pituitary gland में है growth hormone ACTH prolactin फिर है अब इसका अब growth hormone ACTH और prolactin का एक abbreviation बनाओ G A P gap ठीक है हो जाए का यह ग्रोथ हार्मोन का G ACTH का A प्रो लेक्टिन का P Gap posterior में वैसे यह flow chart से आदो जाना चाहिए के दो यह थे वहाँ पे भी लेकिन फिर भी anti-diuretic hormone ADH और OT oxytocin के लिए है यह यह पे तो यह हो गया AT ठीक है isolate of lagarhans यह तीनों तो easy है insulin है glucagoner somatostatin है IGS फिर further तो single single ही होंगे थायरवर्ड ग्लाइन का एक असी टोनी नहीं है जो के peptide nature है पैरा थायरवर्ड ग्लाइन का पैरा थायरवर्ड हार्मोन ही है पैरा थायर्मोन जी आईटी में हमने सिफ substance P पढ़ा है releasing या inhibiting हार्मोन में आप अब कौन सी example याद कर लोगे growth हार्मोन releasing हार्मोन या growth हार्मोन inhibiting हार्मोन ठीक है ये example याद कर लोगे फिर ovaries में relaxing है जो के release हो रहे हैं यह होगी एक class आपकी अब further हमारी कौन सी classes है glycoprotein amino acid तो next में हम discuss करते है glycoprotein ये glycoprotein है इसकी चार है आपके पास classes HCG, TSH, luteinizing hormone और EPO erythropoietin यह है human chorionic gonadotropic hormone thyroid stimulating hormone, luteinizing hormone और यह है EPO erythropoietin तो इसको भी आपने ऐसे अपनी तरफ से activation बनानी इसको याद करना है HCG placenta से release हो रहा है EPO kidney से thyroid stimulating hormone anterior pituitary gland से luteinizing hormone again anterior pituitary gland से ठीक है यह side मैंने थोड़ा जल्दी पढ़ी है तो second class है हमारी glycoprotein वो ये चार हार्मोन release कर रही है human chorionic gonadotropic hormone फिर है आपके पास thyroid stimulating hormone, luteinizing hormone और erythropoietin HCG placenta secrete करेगा लेकिन implantation के बाद pregnancy के बाद ठीक है फिर thyroid stimulating hormone release करेगा anterior pituitary gland, luteinizing hormone भी release करेगा anterior pituitary gland, EPO erythropoietin यह वो हर्मोन है जो के production of herbicides करवाता है तो यह release होगा kidney से, adrenal gland से नहीं अब बात हो रही है kidney की, ठीक है clear रखना अपने mind में के हम kidney से उपर वाले gland को हम कहते है adrenal gland तो kidney जो है वो erythropoietin release करेगा next हमारी class है third amino acids यह तो बहुत easy है जल्दी से याद हो जाएंगा T3 T4 amino acids में भी पढ़ें याद होगा iodinated amino acids में यह term पढ़ें थे T3 & T4 दोनों के gland कौन से है thyroid gland easy हो जाएगा next है steroid steroid के further hormones हैं जो के release होंगे steroid के further hormones हैं जो के release होंगे adrenal cortex से testis और ovaries ठीक है अब यह क्या करेगा adrenal cortex से further तीन hormones हैं जो के हैं aldosterone cortisol और adrenal androgens ovaries से है estrogen and progesterone यह तो बहुत अफ़ाम डिसकस कर चुके हैं जब हम वैसे हम ना इस चेप्टर में हमारे पास estrogen और progesterone और detail में जब आप वह पढ़ोगे फिर तो आपको एक classification बहुत ही easy लगेंगी testis में testosterone testosterone भी हमने और detail में पढ़ना है वह हमारे पास next subtopic है testosterone का तो इंशाल्ला तब आपको और ज्यादा वह अच्छे से याद हो जाएगा चलें अब यह अगें यहां पर क्यों आ रहा है क्योंके हम करने लगी है जी last class endocrineology hormones फिर repeat करते हैं हमने इसमें पांच classes की थी peptide, glycoprotein, amino acid, steroid और fifth one, amines तो अभी जो हम discuss करेंगे वो है amines, amines में हमारे पास यही चार hormones है melatonin, ACTH, acetylcholine, adrenaline and noradrenaline adrenaline यह वो ही है बच्छे जिसको हमने पढ़ा था क्या apinephrine है, noradrenaline को norapinephrine melatonin release होगा pineal gland से, ACTH जो है वो क्योंके यह neuromuscular junctions पर release होता है neurotransmitter है तो neuron और adrenaline और noradrenaline जो हैं वो adrenal gland से release होगे अब इसका भी इसके भी एक abbreviation बना रहे हैं आप अगर तो यह आपको याद हो जाएगा acetylcholine, A से, adrenaline, A से, फिर noradrenaline, Na और M से melatonin तो anum इसके abbreviation बन गई बाकि इसके जो gland है वो तो melatonin का gland से सब बच्चों को याद हो गया होगा, melatonin pineal से release होता है adrenaline और adrenaline भी हमने जो हमारा flow chart था, third side में हमने उसमें भी इसको बिलकुल ही अलग कर दिया था, इस वज़ए से यह भी आद होगा, तो इस chapter में मैंने कोशिश की थी, कि जो previous five lecture में मैंने कोशिश की थी, कि जो previous five lecture है, उसको एक ऐसे summarize बना के मैं आपके सामने show करूँ, जिसे आपको वो याद करने असान हो जाए, ठीके, तो अब फिर बच्चों ने confused नहीं होना, exam में जो भी आएगा, classification वो ही लिखनी है, ज कैसे याद होती है, जिन बच्चों को ऐसे याद होती है, तो ऐसे याद कर लें, जैसे आपको असानी लगे, लिकिन flow chart जो है वो आपके समझने के लिए, वो कोशिश कीजएगा, कि वो हर बच्चे को याद हो जाए, कि कौन से glands है, कौन से hormones हैं, तो हम next chapter में discuss करेंगे, हमार जो further हमारी classification है, जो के हमारा first hormone है, जिसको हमने detail में पढ़ना है, हमारा growth hormone, तो उसमें हमने उसको और जादा detail में discuss करना है, वो कैसे release होता है, क्या body पर function शो करता है, तो growth hormone हम इंशाला next lecture में discuss करेंगे, तब तक, stay blessed, Allah Hafiz.